सर ये मेरी बाजू में बैट लगे हुए हैं और कंधे में चोट आई है, एक मेरे पैर पे गोड्डे पे लगा है जहाँ चोट का निशान बना हुआ है। देखिए अगर वीडियो नहीं होता तो आपको पता है आजकल लेडीज की बहुत ज़्यादा मानी जाती है, मर्द को तो वैसे ही कमज़ोर मानते हैं।
जी जी।
होते हैं कायदे पर इतने नहीं होने कि बदतमीजी पे उतर जाए, पूरा वो होना चाहिए उसके हिसाब से भी।
बिल्कुल नहीं, अगर महिला को कुछ अधिकार दिए गए हैं तो उसका नाजायज फायदा नहीं उठाना चाहिए।
अब हमने अपने भैया की ये वीडियो देखी, जब उसने उस औरत ने मेरे भैया को इस बुरी तरह से मारा तो हम हमारे दिल पे बहुत बुरी तरह जख्म हुए।
सुनना थोड़ा था, माँ भी नहीं है, आराम ना देख कर बहुत दर्द आया। जब मार के घेर जल्दी कौन देखे था।
पानीपत के शेरा में एक मामला हुआ है और जिसको चोट मारी गई है वो मोनू मोनू है गोली गांव का, करनाल का गोली गांव का वो रहने वाला है। और पूरा मामला आखिर क्या था वही जानने के लिए कंचन टीवी की टीम पहुंची है गोली गांव में और हमारे साथ आप देख सकते हैं मोनू है। मोनू भाई, पूरा मामला आखिर था क्या, कहां से आप आ रहे थे और किस वक्त का ये मामला है?
नमस्कार सर। सर मैं अपने ऑफिस से पानीपत से आ रहा था, मैं ट्रांसपोर्ट कंपनी में काम करता हूँ। जैसे ही मैं खनरा गांव में पहुंचा तो मेरे साथ दो भाई और थे गाड़ी में, तो हम सी एस सी सेंटर पर गए थे बैंक के कुछ डॉक्यूमेंट्स उठाने के लिए भाई के। जैसे ही मैं वापस आया तो बाल वाले रास्ते से आसन गांव, ये अपनी तरफ गोली गांव की तरफ मैंने गाड़ी को मोड़ा तो मैंने गाड़ी लेके चल दिया था।
जी।
मेरे बैक साइड से एक लेडीज आई है जो माजरा गांव की बताई जा रही है तो आई थी, वो ओवर स्पीड में थी, अस्सी से नब्बे की उसकी बाइक एक्टिवा की स्पीड थी और उसने मतलब कि उसका अनबैलेंस हो गया था थोड़ा सा, वो एक्टिवा नीचे उतर गई थी कच्चे में और कच्चे से उतरने के बाद फिर पक्के में आ गई वो।
जी। जी।
उसको ना मेरी गाड़ी का कोई टच हुआ है ना मेरे से कोई मतलब था। मैं अपनी गाड़ी में आराम से आ रहे थे, हम तीनों गाड़ी में सॉन्ग चले हुए थे। हमारे को अगर ऐसा डाउट होता कि हमारे साथ ये तो मैं अपनी गाड़ी को भगा लेता और उससे मैं उसके हाथ नहीं आना था।
तो आप भगाते गाड़ी को, जी जी।
तो मेरे को तो कोई डाउट ही नहीं था। तो उस महिला ने शेरा गांव में आते ही, जैसे
मतलब वहां से आप निकले, शे, शेरा गांव में पहुंचे हैं और वहां पे
जी शेरा गांव में आते ही मेरे सामने भैंस आ गई, तो मैंने अपनी गाड़ी को आराम से रोक दिया। उस लेडीज ने भैंसों के बीच से अपनी एक्टिवा निकाल के मेरी गाड़ी के आगे लगा दिया। मैंने सोचा कहीं इस लेडीज को या तो कोई प्रॉब्लम हो गई है या कुछ मेरे से पूछना चाहती है या एक्टिवा में कोई प्रॉब्लम हो गई है।
जी।
अगर मेरे को कोई डाउट होता कि भाई मेरे साथ,
तो वहां से भी भागने की कोशिश करते हैं।
जी, अगर मेरे साथ कोई ऐसा मामला होगा तो मैं उसके हाथ नहीं आना था।
जी।
और मेरे मन में कोई डाउट भी नहीं था, अगर कोई वो ऐसा काम करती तो मैं भी अपनी तरफ से कुछ तो बोलता उसको।
जी जी
जैसे ही मैं गाड़ी से उतरा तो उसने कोई बात नहीं सुनी हमारी और मेरे मुंह पे मारना शुरू कर दिया उसने।
जी जी
जैसे ही मैं उसके पैर भी किया, मैंने पैरों की तरफ भी हाथ किया, हाथ भी जोड़े, उसने गाड़ी की चाबी,
जी जी। कितने कितनी उम्र की है वो महिला?
शायद तीस से चालीस के बीच की होंगी महिला, और उसने किसी की बात नहीं सुनी, वहाँ अंधाधुंध डाल दिया, मेरे ऊपर मारना शुरू कर दिया।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल
आपने वीडियो भी देखी होंगी, शायद तेरह चौदह थप्पड़ मारे उसने मेरे को।
जी।
और उसके बाद मेरे को, मैंने उसको बोला कि आप पुलिस को बुलाओ।
नहीं आ, वो उसने आपको थप्पड़ मारे हैं, उसके साथ वो भद्दी भद्दी गालियां, गंदी गंदी गालियां भी देती रही है लगातार।
हाँ जी सर, मेरे को बहन की और लड़की की गालियाँ भी दी हैं उसने।
जी।
मैंने उसको बोला कि आपको अगर मेरे से कोई प्रॉब्लम है तो आप पुलिस को बुला लीजिए, क्योंकि मैंने तो एक लेडीज़ की रिस्पेक्ट की थी सर।
हम्म हम्म। आपने ये पहले कहा आपको?
हाँ सर, मैंने उसको बोला तो उसने क्या कहा मेरे को कि मैंने ना पुलिस बुला दिया, दो मिनट में पुलिस आ जाएगी।
जी जी।
पुलिस को फ़ोन नहीं किया था उसने, उसने ना अपने घर वालों को।
मोनू भाई, वो वीडियो में साफ साफ दिखाई देता है कि आपके साथ एक और व्यक्ति थे, उन्होंने भी बीच बचाव करने की कोशिश की, समझाने की कोशिश की। वो जनाब कौन थे और क्या उन्होंने कहा था उस महिला को?
सर देखिए, जो मेरे साथ थे दो भाई तो मेरे साथ थे, शुभम कुमार और ब्रजेश कुमार, उन्होंने भी मेरा बीच बचाव किया कि मेरे साथ है तो भाई वो छुटवाएंगे।
जी
तो उन्होंने भी उसको कहा कि दूर हो जा, नहीं तो जान से मार दूंगी उस लेडी ने।
जी।
और फिर गांव के शेरा गांव के बुजुर्ग आए मेरे को छुटवाने के लिए, तो हाँ सर, तो उसने किसी की बात नहीं मानी, उसने अंधाधुंध चलाती रही।
हाँ हाँ, वीडियो में देखा जा सकता है। जी।
इतनी देर में उसके घर वाले आए ओकी,
कितना कितना जब ये पूरा मामला हुआ, गाड़ी रुकी है, और कितना टाइम के बाद उसके परिवार के, उसके हस्बैंड बताए जा रहे हैं, उसके साथी बताए, कितना टाइम लगा उनको आने में?
सर ओनली पाँच से चार मिनट लगी होंगी ये प्रो वो आए हैं वो, उन्होंने कुछ नहीं पूछा मेरे से, उन्होंने आते ही बैट से हमला कर दिया।
जी
फिर लेडीज ने बैट खोसा, लेडीज ने मेरी बाजू में भी बैट मारे हैं, आपने देखा होगा वीडियो में, और कंधे में चोट आई है
जी। हाँ बिल्कुल, वो वीडियो वीडियो है। मोनू भाई, कहाँ कहाँ आपको चोट आई है?
सर। ये मेरी बाजू में बैट लगे हुए हैं और कंधे में चोट आई है, एक मेरे पैर पे, गोड्डे पे लगा है जहाँ चोट का निशान बना हुआ है, और कमर में लगे हुए हैं।
जी जी
उसके बाद जैसे ही मेरे को लोगों ने साइड में कर दिया तो ब्रजेश भाई को उसने एक बैट तो पर्दे पे मारा है, उसके बाद में सिर में भी बैट लगा।
जी। ये ब्रजेश को किसने मारा है, महिला ने या उसके पति ने?
हाँ सर, पहले तो आपने देखा होगा बाइक पे उसका हस्बैंड मार रहा है उसको बाइक के सहारे लगा के, फिर उस लेडीज ने उसको बैटों के साथ भी पीटा है, उसके सिर में चोट आई है जिसमें कि पाँच से छह टांके आए हुए हैं उसके सिर।
जी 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 जी। मतलब उनको टाके भी लगे हैं?
जी सर, उसके सिर में टांके आए हुए हैं।
जी।
तो फिर मैंने, हाँ तो मैंने उसको पूछा भाई कोई प्रॉब्लम तो बता दे, लास्ट तक मैंने उसकी रिस्पेक्ट की।
मतलब आप पूछते ही रहे हैं, आप बस दोनों से, उन पति पत्नी से पूछते रहे कि आखिर गलती क्या है।
जी सर, मैंने जी हाँ, उसके आदमी ने फिर मेरे से कहा कि बहन चोद अगर ये मेरी वाइफ को तू मार देता तो मैं कमाई कहाँ से खाता, ये बात बोल लिया उसने।
जी।
मैंने सोचा, मैं कहा चलो कोई बात नहीं भाई ये भी छोड़। मैंने फिर लास्ट में जब मेरा हद से ऊपर हो गया तो मैंने अपने पापा को फ़ोन किया और अपने अंकल को कि मेरी गाड़ी को हेर लिया। मैंने ये नहीं बताया कि मेरे साथ इतना बड़ा, हाँ मैंने कहा एक बार तुम आ जाओ और माजरे वालों ने मेरी गाड़ी हेर ली है।
मार पिटाई हुई है जी।
तो ये बोले भाई ऐसी क्या बात होगी, मैं कहा महिला के साथ हो गया यार, तुम जल्दी आ जाओ। तब उनको ये पता लगा कि गांव गोली से है, मेरे गांव वाले वहाँ जुटना शुरू हो गए तो निकल गए।
हम्म हम्म अच्छा, वहां से वो फरार हो चुके थे।
हाँ सर, वहाँ से भाग गए हो।
जी जी।
फिर मैंने अपने इनको पूरी हकीकत बताई कि ये बात हुई। मैंने एक सौ बारह नंबर पर कॉल करके पुलिस को इन्फॉर्मेशन दिया।
तो जब आपने कॉल किया तो कितने देर के बाद पुलिस पहुंची?
सर पुलिस का तो सही था, सात से आठ मिनट में मेरे पास पुलिस की गाड़ी आ गई थी एक सौ बारह नंबर। उसके पंद्रह से बीस मिनट के बाद एस एच ओ साहब आ गए थे।
मौके पर ही?
हाँ जी सर, एस एच ओ साहब ने आके हमारी समस्या सुनी, क्या प्रॉब्लम हुई, हमने एप्लीकेशन लिख के दी वहाँ।
जी।
फिर हमने अपना मेडिकल करवाया। रात को हमने साढ़े दस ग्यारह बजे अपनी रिपोर्ट करवाई सर थाना में।
मोनू भाई, एक एक बात आ, मेरे भी दिमाग में और जाहिर तौर पर पूरी आ, दुनिया में, क्योंकि आपका जो वीडियो वीडियो है वो वायरल हो चुका है और पूरी दुनिया जानना चाहती है, जो ये वीडियो था ये किसके द्वारा बनाया गया था?
सर देखिए, जब मेरी पिटाई शुरू हुई थी उस लेडीज ने, तो मैंने पब्लिक में रुक्का मारा था कि भाई एक बार ना आप वीडियो बना दो।
अच्छा,
हाँ सर, तो कुछ व्यक्ति ना वहाँ पे ट्रक खड़ा हुआ था, वो ठीक करवा रहे थे उसको, ड्राइवर आए जी, ड्राइवर आया हुआ था।
रिपेयर कराए हुए थे,
उस भाई ने मेरी पुकार सुनी कि ये बोल रहा है कि वीडियो बनाओ, तो उन्होंने वीडियो बनाया सर।
उसी टाइम शुरू कर दिया उन्होंने।
हाँ सर, उन्होंने वीडियो शुरू कर दिया। जैसे ही वीडियो वायरल हुआ तो लेडीज़ को ये हो गया कि भाई ये क्या होगी।
मतलब मोनू, आपके दिमाग में कैसे आया कि वीडियो बनना चाहिए, एक सबूत के तौर पे हो सकता है? आपको पता था कि पूरा गेम बदल जाएगा? क्योंकि अगर वीडियो नहीं होता तो कसूरवार कहीं ना कहीं आप होते।
सर देखिए, अगर वीडियो नहीं होता तो आपको पता है आजकल लेडीज़ की बहुत ज़्यादा मानी जाती है, मर्द को तो वैसे ही कमज़ोर मानते हैं।
जी जी जी
इसलिए तो मैंने पुकार की हुई भाई कोई ना कोई तो वीडियो बनाओ, ठीक है।
जी
तो वहाँ से वीडियो हमें क्लिप मिली है, ये जिसने बनाई थी उसने वीडियो दे दी हमारे को कि भाई ये है पूरी वीडियो।
जी जी। मोनू जी, आपसे एक सवाल रहेगा। अक्सर कहा जाता है कि पुलिस सपोर्ट नहीं करती है और जब आ, कोई कंप्लेंट करने वाली महिला हो तो पुरुष की बिल्कुल भी सुनाई नहीं होती है। इस आपके मामले में पुलिस का रवैया कैसा रहा आपको लेकर?
देखिए सर, मैं प्रशासन से अभी तक के जो मामला हुआ है अभी तक मैं बहुत खुश हूँ। उन्होंने तुरंत एक्शन लिया इस चीज़ पे।
जी जी
मतलोडा पुलिस ने जो भी कार्रवाई की है आज तक उन्होंने बहुत अच्छी कार्रवाई की है। और मैं सबसे पहले तो धन्यवाद शेरा गांव का करना चाहता हूं जी, जिन्होंने मेरा बीच बचाव किया।
जी
बुजुर्ग को भी बैठ लगे हैं वहां पे। मैं शेर मैं शेरा वालों का एहसान नहीं भूल सकता। और मेरे गांव वालों ने फुल सपोर्ट किया मेरे को, ये बोल दिया है जहां हमारी जरूरत पड़ेगी तेरे से पहले हम मरने को तैयार हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं दिखाना चाहूंगा एक बार देखिएगा, जब इनको पता चला कि गोली गांव में जब पता चला कि यहां पर मोनू का एक बाइट करने, इंटरव्यू करने पहुंचे, तो देखिएगा पूरा गांव यहां पर जुड़ गया है।
और बाहर भी बाहर भी आप देखेंगे तो बड़ी संख्या में लोग जुड़ना शुरू हो गए हैं। और ऐसी ऐसी ये मिसाल है एकता की, एकजुटता की मिसाल है। पूरा गांव खड़ा है और ऐसा ही मोनू भी कहते हैं। मोनू भाई, अब देखिए जख्म है वो भर जाएंगे, जो चोट आपके दिल पर, जो आपके आत्मसम्मान को लगी है, उसके लिए क्या आप चाहते हैं?
देखिए सर, जैसे उसने हमारी बेइज्जती की है, हम तो न्याय चाहेंगे कि हमारा न्याय मिले पूरा पूरा।
जी,
हम ये नहीं चाहते कि उसको कोई हम माफी दें या कुछ भी करें।
कोई कॉम्प्रोमाइज कल को क्या होता है कि पंचायती तौर पर बैठा जाता है, गांव की पंचायत आती है, समझौते कराती, तो क्या उस पर जाएंगे या फिर आप सजा दिलाएंगे?
सर हम इस चीज़ से बिल्कुल एग्री नहीं है उसको हम समझौता करने से। हम पूरा केस लड़ेंगे जहाँ तक हमारा केस चलेगा। हम हाँ बख्शने के मूड में नहीं है सर।
मतलब बख्शने के मूड में नहीं है।
आज हमारे साथ किया, कल किसी गरीब आदमी के साथ करेगी वो तो।
क्यों ऐसा क्या? पहले भी कोई घटना उनके, उन्होंने ऐसी कोई घटना घटा पहले भी की है?
हाँ सर, हाँ सर, उसके साथ पहले हमारे को जहाँ तक पता लगा उसने पाँच छह बंदों के साथ किया। अभी पंद्रह बीस दिन पहले का कंडक्टर के साथ आया था, उसने पाँच हजार रुपये लेके उसके साथ कंप्रोमाइज किया।
कंडक्टर क्या रोडवेज के कंडक्टर थे?
हाँ, रोडवेज का कंडक्टर।
क्या मामला था?
ये सर मेरे को पूरा मामला संज्ञान में नहीं है मेरे, वैसे मेरे को सुनने में आया है कि उसने पहले भी कई बार वारदातें की हैं।
जी, तो ऐसा करते क्यों? क्या वो अपनी दहशत बनाना चाहते थे या क्या उनके मन में क्या मंशा थी उनकी?
सर अब इसके बारे में तो मैं क्या बोल सकता हूँ सर, मैं तो अपनी से बता सकता हूँ कि हमारे साथ उसने बहुत बुरा किया है जो भी किया है, और मेरा पूरा गांव सर न्याय के लिए खड़ा हुआ है, जो मेरा साथ देने के लिए है।
जी
जहाँ तक हम चलेंगे वहाँ, जहाँ जैसे मेरा गांव चाहेगा या सेरा गांव चाहेगा सर, हम ऐसे ही करेंगे।
जी जी। तो देखा आपने, यहाँ पर मोनू है, कहते हैं कि उन पर बेवजह ही हमला किया गया और उनकी क्या मंशा थी ये तो जांच का विषय है, लेकिन पुलिस पुलिस की भूमिका इसमें काफी आ, कही जा सकती है कि उनकी काफी अच्छी भूमिका रही है अभी तक जितना भी, आ, क्योंकि आ, ये सुनने में आया है कि जब वो वहां से फरार हुई तो उसके बाद पुलिस ने उनको पकड़ लिया, महिला को पकड़ लिया गया है।
हाँ सर, कल चार बजे उसको अरेस्ट कर लिया था और जब पाँच बजे तक हम थाने में थे उसका पति अरेस्ट नहीं हुआ था, तब तक वो फरार था।
जी
उससे पहले महिला को अरेस्ट कर लिया था
जी जी। आ, महिला है, उसके पति हैं और उसके कितने साथी थे?
सर। उसके साथ दो तीन बंदे और आए थे, दो मोटरसाइकिलों पे आए थे, जिनके हाथ में बैट थे, डंडे थे, हॉकी थी।
जी जी।
सर मैं पहचान तो सकता नहीं, क्योंकि देखो आपको पता है जब लड़ाई में लगते हैं तो कौन किसको जानता है।
हम्म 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 भीड़ थी वहां पे।
हाँ जी, मेरे को तो इसके पति का भी नहीं पता था, हमारे को तो ये बताया गया कि ये लेडीज भी माजरा गांव से है और भूप सिंह की वाइफ बता गया।
मोनू भाई, जब ये सारा प्रकरण हो रहा था, जब आपके साथ मार पिटाई हो रही थी, तो वहां पर क्या आपके जहन में चल रहा था? क्योंकि आप पर मुक्कों से, थप्पड़ से और बैट से भी हमला हो रहा था, तो क्या आपके दिमाग में उस टाइम चल रहा था?
सर मेरे दिमाग में ये था अगर आज मेरे साथ कोई लेडीज होती तो पूरा ही मामला कुछ और हो जाता वहाँ पे, क्योंकि लेडीज को तो मैंने पूरा सम्मान दिया उसको तो, लेकिन उसने तो मेरी कोई बात, मैंने कोई हाथ नहीं उठाया, मैंने उसका फिर भी सम्मान किया, मैं अपनी तमीज़ से बात की, जी जी करके उसको बोलता रहा, लेकिन उसने कोई नहीं सुनी।
आपने हाथ खैर नहीं उठाया।
उसको मेरे को माँ बहन की जो भी उसके मुंह में आ बकती चली गई।
और फिर मैंने ये भी बोला पुलिस को बुला ले, तो बोल रही है क्या कर सकती है पुलिस, जो अब होगा जो देखी जाएगी। हाँ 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 नहीं, वो तो लखनऊ वाला कांड बनाना चाह रही थी ना कि मैं हरियाणा में फेमस हो जाऊंगी, कल गवर्नमेंट मेरे को सम्मानित करेगी कि ये ऐसा काम किया इसने।
मतलब कहीं ना कहीं दबंग गई थी, उसको पुलिस का प्रशासन का डर नहीं था। जी जी, देखिएगा, बहुत बड़ी बात आ, मोनू जी ने कही है। आ, कुछ साल पहले आ, कुछ साल पहले हरियाणा के रोहतक में भी एक ऐसा मामला आया था, दो बहनों ने रोडवेज में कुछ लड़कों की पिटाई की थी। वहां भी ऐसा ही निकल कर आया था कि वो लड़कियां फेमस होना चाहती थी, कहीं ना कहीं अपने आप को हीरो की तरह दिखाना चाहती थी, और ऐसा ही मामला लखनऊ में हुआ था। और लखनऊ वाली बात हमारे जहन से दूर भी नहीं हुई थी और हमारे आसपास ही इस तरह की घटना घटी जिससे फिर से लोग सिहर उठे हैं। और मामला इतना बड़ा है कि हर बार महिलाओं की सुनी जाती है, पुरुषों की नहीं सुनाई जाती। लखनऊ वाले मामले भी सुनवा, सुनवाई इसीलिए हुई, वहां वीडियो था। और अगर मोनू वाले में, शेरा वाले मामले में भी अगर सुनवाई हुई है, पुलिस अगर अपराधियों के गिरेबान तक पहुंच पाई है तो वीडियो बहुत बड़ा जरिया है। तो आप सबसे भी हम यही निवेदन करेंगे कि अगर आपके आसपास कोई क्राइम होता है तो उसको अपने फोन से आप शूट करना ना भूलिएगा, क्योंकि वो अहम कड़ी हो सकती है, अहम सबूत हो सकता है। अगर आज अगर आज ये वीडियो नहीं होता, वो ड्राइवर वो ड्राइवर अगर आज वीडियो नहीं बनाते तो आज उस महिला को सलाखों के पीछे वो महिला ना होती, ना उसको सजा मिल सकती, ना उसके पति और उसके साथी आज वो भगोड़े होते। आ, क्या धन्यवाद करना चाहेंगे उस ड्राइवर का जिन्होंने वीडियो बनाया?
हाँ सर, सर उनका बहुत बड़ा एहसान है जिन्होंने मेरे को बचा लिया। क्या पता पुलिस मेरे ऊपर ही केस लगा देती कि तूने महिला को छेड़ा, क्या पता उसने सर थाने में भी मेरे ऊपर बहुत केस लगाए, जब उसके पास कोई सबूत नहीं था, उल्टे सबूत दे रही थी वो, तो उससे क्या कर सकते हैं बताओ। हमारे पास बहुत सबूत थे, तब हमने वीडियो भी दी है।
जी जी, एविडेंस था। देखिए, जो वहां के आ, जो शेरा के लोग हैं उन्होंने भी आपके पक्ष में ही बयान दिए होंगे।
हाँ सर, उन्होंने पुलिस को बोल दिया था जहां हमारी जरूरत पड़ेगी हम खड़े हैं, लड़कों का कोई कसूर नहीं है, लड़कों पे बेवजह वो लगा रही आरोप और उनके साथ बहुत गलत किया है जो भी किया इस महिला ने।
हाँ मोनू जी, मोना मोनू जी आ, कहा जा रहा है कि महिला ने भी शिकायत दी थी, उन्होंने क्या एलिगेशन आप पर लगाए थे?
उसने लगा था कि भाई ये मेरा पीछा करते आ रहे थे, कभी तो बोलती है कि गाड़ी इन्होंने इतनी तेज भगाई थी कि मेरे से आगे चल रही है, कभी बोलती है कि शराब पी थी, आज लग मैंने ड्रिंक नहीं की।
हम्म,
मैंने बोल दिया कि ड्रिंक किया तो आप मेरा मेडिकल करवा दीजिए, मैं पीछे नहीं, हाँ दूध का दूध पानी पानी हो।
ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो।
फिर बोलती है, और शेर, मेन बात तो यह है कि शेरा से और खनरा के बीच का डिफरेंस ओनली तीन किलोमीटर का है।
जी,
वो बोलती है कि इन्होंने मेरे को टक्कर मारी है और मैं खेत में पड़ गई हूँ, मेरे को बेहोश हो गई हूँ।
हम्म हम्म,
तो आप ये बताइए कि तीन मिनट में गाड़ी को कितना टाइम लगता है?
कैसे वो आ जाएंगे?
ओनली तीन मिनट भी नहीं लगेगा तीन किलोमीटर।
मतलब हर बात वो झूठ ही बोल रहे थे, अपने ही बयानों में वो फंसते जा रहे थे।
हाँ झूठ बोल, जी जी सर, जी सर, तभी पुलिस को हो गया था कि ये महिला बिल्कुल झूठ बोल रही है, तब हमारी वो हुई है।
जी चलिए।
देखिएगा, आपने सारा आ, आ, अपने आ, खुद मोनू के मुंह से ये सुना है कि क्या वाकया हुआ और वीडियो में भी दिखाई दे रहा है कि ये लोग अपना बचाव करते ही दिखाई दे रहे। महिला होने का आ, वो फायदा उठाती रही और ये महिला का सम्मान करते रहे। इन्होंने ना तो उन पर हाथ उठाया ना अपशब्द बोले हैं, लेकिन वो महिला लगातार बार बार इनको गालियां देती रही, मारती रही और जब उसका मन नहीं भरा तो उसने अपने पति के आने के बाद वो और ज्यादा हिंसक हो गई और बैट से बैट से पिटाई की। इतनी पिटाई की कि मोनू को आप देख सकते हैं चोटें लगी हैं और उनके साथी जो हैं उसके सर पर टाके आए हैं और भी उनको चोटें हैं। देखिएगा, जो चोटें इनके बदन पर लगी है वो कुछ सालों में शायद भर जाएं, कुछ महीनों में भर जाएं, कुछ दिनों में भर जाएं, लेकिन जो चोट इनके आत्मसम्मान को लगी है क्या उसकी भरपाई हो पाएगी? क्या पुलिस उसकी भरपाई कर पाएगी? क्या वो महिला, क्या कल को वो पंचायत में आके वो इस बात का वो खानापूर्ति कर पाएगी? क्या इस चीज को वो लीपापोती कर पाएगी? नहीं, कभी भी नहीं कर पाएगी। जो जहन में बुरी यादें मोनू के डाल दी हैं वो कभी नहीं भूलेंगी। और निवेदन हम करेंगे कि कभी भी कभी भी आप किसी के साथ महिला कानूनों की आड़ में कोई भी महिला ऐसा काम ना करे, क्योंकि देखने में आया है कि महिला कानूनों की आड़ में महिलाएं पुरुषों का शोषण करती है। वो घर की चार दीवारी से बाहर निकलकर अब रोड पर आने लगा है और उसी का शिकार बना है मोनू। अब निवेदन करेंगे आप सबसे कि जहां कहीं भी क्राइम हो तो उस पर आप अंकुश लगाने के लिए अपनी आवाज को बुलंद कीजिए, जैसे मोनू ने किया है। ये तो भलमानसत है कि इसके साथ शेरा गांव भी खड़ा है, इनका गोली गांव भी खड़ा है, इनका परिवार भी खड़ा है, इनके अड़ोसी पड़ोसी मित्र प्यारे सभी खड़े हैं, क्योंकि मोनू सही है और वो महिला अलग थलग पड़ गई है। महिला महिला को भले ही जमानत मिल जाए, उसके पति अभी भागे हुए हैं, कल को वो पकड़े जाएंगे, लेकिन उनको भी सजा मिलेगी। लेकिन ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ा सजा मिलनी चाहिए ताकि कल को कोई भी महिला ऐसा कदम ना उठाए, ताकि समाज का ताना बाना ना बिगड़े। बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा हर एक दर्शक का जो इस वीडियो को देख रहा है, और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। मोनू को इंसाफ दिलाने के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मोनू की मजबूत मजबूती देने के लिए आप घर बैठे उसको सपोर्ट कर सकते हैं इस वीडियो के जरिए। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और शेयरिंग रुकने मत दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और kanchan टीवी को आप फेसबुक पर देख सकते हैं, यूट्यूब पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर और कू पर भी हम हैं, वहां पर भी आप हमें देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को।